फ्रेंड्स, Rojgars India ऑफिशियल चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPSC EPFO 2024 का, जो कि एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं। एडमिट कार्ड के साथ आपको एग्जाम सेंटर पर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं पूरा इस वीडियो में हम जानेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे गवर्नमेंट वैकेंसी रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, यूपीएससी जो कि यूपीएससी इस एग्जाम को कंडक्ट करवाता है, जो कि ईपीएफओ को, जो भी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो कि किया जाता है। इसके एडमिट कार्ड जो कि रिलीज हो गए हैं, जिसकी पर्सनल असिस्टेंट पोस्ट के लिए आपने आवेदन किया था, 323 पोस्टों के लिए जो कि आपने आवेदन किया था। एडमिट कार्ड तो रिलीज हो चुके हैं। एडमिट कार्ड अगर आपको डाउनलोड करना है तो वीकेंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इस एडमिट कार्ड को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथ में साथ अब मैं बताऊँगा कि, कि एग्जाम सेंटर पे आपको क्या लेके जाना है एडमिट कार्ड के साथ। सबसे पहली बात आती है कि आपको सेंटर पे लेके जाना है पहले नंबर पे आपको एडमिट कार्ड। तो एडमिट कार्ड, ई एडमिट कार्ड उसे नाम दिया गया है वहाँ पे कि ई एडमिट कार्ड आपको वहाँ पे सेंटर पे लेके जाना है। तो वो आपको डाउनलोड जो आप कर लेंगे, डाउनलोड करने के बाद इसको आपको वहाँ पे लेके जाना है, वो भी कलर में। कलर में वह एडमिट कार्ड को लेकर जाना है। ऐसा नहीं कि आप ब्लैक एंड वाइट में ले जाएँ। अगर ब्लैक एंड वाइट भी अगर आप ले जाते हैं, ब्लैक एंड वाइट आप अगर वहाँ पे सेंटर पे लेके चले भी जाते हैं तो वहाँ पे फिर भी आपको अलाउ कर लिया जाएगा, पर मेनली कोई दिक्कत नहीं आओ कोई सेंटर पे। तो आपको क्या कलर एडमिट कार्ड लेके जाना है। जो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करके जाएंगे इसका प्रिंट आउट लेके जाएंगे कलर में, ध्यान रखना है कलर में लेके जाना है एडमिट कार्ड। दूसरा नंबर पे आ जाता है उसके साथ एडमिट कार्ड के साथ और भी क्या चीज़ लेके जाना है। एडमिट कार्ड के साथ आपको लेके जाना है आपका आधार कार्ड, क्योंकि आधार कार्ड इसलिए आपको साथ में लेके जाना है क्योंकि एडमिट कार्ड पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि एडमिट कार्ड में जो आपने आधार नंबर दिया था अपना 12 डिजिट का, जो कि आधार डिजिट है, वो आपके उसके ऊपर लिखा हुआ है एडमिट कार्ड के ऊपर आपका 12 डिजिट का आधार नंबर। तो वो क्या होगा, जब सेंटर पे आप जाएंगे तो आपको मैच किस प्रकार से किया जाएगा कि आपके रियल कैंडिडेट हैं या नहीं, तो वो आपके आधार कार्ड से आपको मैच किया जाएगा और आधार नंबर से आपको मैच किया जाएगा कि आप रियल कैंडिडेट हैं, जिसमें आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ और आधार नंबर जो कि 12 डिजिट का है वो पूरा अच्छी तरह मैच होना चाहिए, तभी वहाँ पे सेंटर पे आपको अलाउ किया जाएगा। अगर मान लीजिए आपने आधार कार्ड तो आपको ले जाना ही ले जाना है, साथ में अगर आपके कोई मिसमैच हो जाता है, देखिए आपके नाम है, पिता के नाम में या मदर के नाम में या डेट ऑफ बर्थ में अगर कुछ मिसमैच होता है इस, इस केस में, तो आप क्या इसके सपोर्टिंग में एक डॉक्यूमेंट ले जा सकते हैं, जिसे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में आप ले जा सकते हैं। एक तो आप ले जा सकते हैं अपना पैन कार्ड, आप अपना पैन कार्ड वहाँ ले जा सकते हैं, वो भी सपोर्टिंग के लिए, ऐसा नहीं कि ले जाना है, सपोर्टिंग के अंदर ले जाना है। दूसरे नंबर पे आप ले जा सकते हैं अपना voter ID card, voter ID card ले जा सकते हैं, क्योंकि इन चीज़ों में आपका नाम, आपके पिता का नाम, फादर नाम एकदम सही होता है। अगर वो भी नहीं है तो आप वहाँ पे टेंथ क्लास की मार्कशीट भी ले जा सकते हैं, मार्कशीट वो भी किस केस में, मिसमैच के केस में। अगर मिसमैच, अगर ओ टी आर करते समय मिसमैच हो गया है तो उस समय के लिए। उसके बाद आता है फोर्थ नंबर पे, आपको अगर वो नहीं है तो आप वहाँ पे ले जा सकते हैं ड्राइविंग लाइसेंस, लाइसेंस आप वहाँ पे ले जा सकते हैं। मतलब ये तो आपके चारों चीज़ इसलिए हो गई है क्योंकि आपको जो कि है सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को जाने हैं। मेनली आपको ये चार दो चीज़ जरूर लिए, आधार कार्ड जरूर लेके जाना है जिसमें 12 डिजिट का आपका आधार नंबर हो। ऐसा नहीं कि आप कोई भी आधार ठग जाए, आपको ओरिजिनल लेके जाना है, कोई फोटो कॉपी लेके नहीं जानी है, फोटो कॉपी, फोटो कॉपी नहीं, फोटो कॉपी कॉपी नहीं लेके जानी है, नहीं लेके जानी है फ़ोटो कॉपी, ध्यान रखना, ओरिजिनल पीवीसी कार्ड वाला लेके जाना है आपको, ये ध्यान रखना आप सभी को। और साथ में आपको तीसरे नंबर पर आ जाता है दो फ़ोटो आपको साथ में लेके जानी है। फ़ोटो वही फ़ोटो लेके जाना है जो आपने सेंटर पे जो कि फॉर्म भरते समय आपने अपलोड किया था आपके एडमिट कार्ड में, वो फ़ोटो आपको दो लेके जाना है। अगर नहीं है तो दूसरा ले जा सकते हैं, पर केस ये है कि आपका फ़ोटो मैच होना चाहिए। पर जितना ज़्यादा कोशिश हो कि दो फ़ोटो आप लेके जाएंगे वो आपके जो मैच करता हुआ आपके एडमिट कार्ड से। और आप पूछ रहे हैं सर दो फ़ोटो किस लिए लेके जाना है, दो फ़ोटो इसलिए आपको वहाँ लेके जाना है क्योंकि आपकी अटेंडेंस ली जाएगी तो अटेंडेंस के अंदर वो आपका फ़ोटो लगाया जाएगा। अगर कोई मिसमैच पा जाता है तो दूसरा फ़ोटो उस समय काम आएगा, तो मतलब दो फ़ोटो इसलिए आपको वहाँ पे सेंटर पे काम आने वाला है। चौथे नंबर पे आपको पेन लेके जाना है, पेन लेके जाना है वो भी काले रंग का, काला पेन लेके जाना है। काला पेन फिर से लिखता हूँ, काला पेन आपको ले जाना है, पेन काला वाला, बॉल पेन लेके जाना है, जेल लेके नहीं जाना है, बॉल काला पेन लेके जाना है। ये आप खुद लेके जाएंगे, एक ले जा सकते हैं, दो ले जा सकते हैं, आप अगर ले जा सकते हैं जितने भी आप ले जा, दो एक दो ले जा सकते हैं, क्योंकि मान लो एक नहीं चला तो दूसरा चल जाएगा। तो पेन आपको दो पेन यहाँ पे भी लेके जाना पड़ेगा। तो ये सेंटर पे आपको अगर पहुँच गए हैं तो सेंटर पे आपको सभी चीज़ों गाइडलाइन ध्यान देना है और ध्यान रखना है कि नौ बजे गेट बंद हो जाएगा। सेंटर पे नौ बजे गेट बंद हो जाएगा, इसलिए आप सेंटर पे उस गाइडलाइन में क्या है तीस मिनट पहले ही आप सेंटर पे वहाँ पे पहुँचे, गेट बंद होने तीस मिनट पहले ही बंद कर दिया जाएगा। तो पहले पहुँचे तो आप मेनली कोशिश करें कि एक घंटा पहले सेंटर पे वहाँ पर पहुँचें, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि एग्ज़ाम है आपका यूपीएससी का, तो इसमें सभी चीज़ों का ध्यान रखना है क्योंकि आपको इन चीज़ों गाइडलाइन के अकॉर्डिंग काम करना है। तो मेनली आपको सेंटर पे इन चीज़ों को ले जाके ही आपको अलाउ करना है। पहला बताता हूँ आपका ए एडमिट कार्ड, फिर से आधार कार्ड हो गया, फ़ोटो हो गई दो, पेन हो गया, वो भी काले रंग का दो पेन होना चाहिए। और साथ में आपको क्या क्या चीज़ें नहीं लेके जानी है, आपको कोई ऐसे इलेक्ट्रिक गैजेट लेके नहीं जाना है जिससे आपको वहाँ पे दिक्कत हो, सेंटर पे अलाउ नहीं किया जाएगा। और ध्यान में आप आपको कपड़े भी इस तरह का हल्के पहनने हैं कि जिसमें आपको कोई दिक्कत ना हो, मतलब वहाँ पे सेंटर पे ऐसा कोई टाइट कपड़े ना पहन के जाएँ जिससे चेकिंग में दिक्कत आए, एकदम नॉर्मल कपड़े पहन के जाने हैं। जिस तरह से मैंने पहन रखा है इस तरह ढीला कुछ प्रकार से कपड़े नॉर्मल से पजामा पहन के आपको वहाँ पर जाना है। और कुछ ऐसा नहीं जो कि बटन वाले जैसे आपने कानों में पहन रखा है, हाथ में कुछ कड़ा वड़ा पहन रखा है, ऐसी चीज़ें नहीं, क्योंकि वो सभी चीज़ें बाहर ही निकलवा दी जाएगी। और पानी की बोतल भी आपको वहाँ पे अलाउ नहीं की जाएगी, पानी की बोतल भी वहीं पे सेंटर पे अंदर पानी मिलेगा तो वो भी आपको वहीं मिल जाएगा, तो आपको ये भी चीज़ आपको ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे सेंटर पे ये चार चीज़ें ही आपको वहाँ पे लेके जानी है आपको सेंटर पे। और ध्यान रखना है कि आपकी जगह पर दूसरा एग्जाम देने आपका एडमिट कार्ड से नहीं आ गया तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है, इन केस में आप सभी आप ही फंसे फंसेंगे, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आपको एडमिट कार्ड निकालना है, कलर और आधार कार्ड, फोटोकॉपी और पेन, ये सभी लेके जाने हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने देखा कि हमको अगर ईपीएफओ का हम एग्जाम देने जा रहे हैं तो सेंटर पे हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। फिर भी आपको अगर कोई मिसमैच है, आपको पता नहीं चल रहा है कि सर मैं एग्जाम सेंटर पे और क्या लेके जाऊँ, तो आप मुझे comment सेक्शन में comment कर सकते हैं, मैं उसका आपका रिप्लाई दूंगा और आपकी समस्याओं को जल्दी जल्दी हल करने की कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।